मुंबई लोकल में चढ़ने का अनुभव नहीं है तो कहा जाता है और अनुभव भी लिया जाता है कि आप भीड़ के साथ में खड़े हो जाइए, भीड़ आपको अपने आप ही चढ़ा देगी। और आप पुनः जब बाहर उतरने की तैयारी में हो तो गेट की तरफ रुख कर लीजिए, भीड़ अपने आप ही उतार देगी। जो धक्के पीछे से मिलेंगे वो व्यवस्थित तौर पर आपको एक तरह से प्रवेश और पुनः जो बाहर निकलने की अवस्था होती है उस तरफ लेकर चल लेंगे। इसी उदाहरण के साथ में जीवन भी कई बार चलता हुआ प्रतीत होता है। हम अपने कामकाजी जीवन में जब चल रहे हों और किसी प्रोजेक्ट की डेडलाइन सामने हो, अब लगातार एक पुश मिलता है, इसको पूरा करने की तरफ जाना है, ये तारीख सामने आ रही है, अगली जो टीम है उसको इस प्रोजेक्ट के एग्जीक्यूशन की तरफ लेकर चलना ही होगा, जिस व्यक्ति विशेष से ये प्रोजेक्ट मिला है वहाँ से प्रेशर आ रहा है, स्कूली समय के साथ में ही वो कार्य पूरा करना है, इस वजह से अब तारीख सामने है तो जाएंगे। दीपावली का अवकाश हुआ करता था और उस समय जो कार्य मिलता था आज कर लेंगे, बाद में कर लेंगे, दीपावली बीत जाने के बाद कर लेंगे, परंतु अंततोगत्वा वो तारीख सामने होती थी और पूरे ही प्रेशर के साथ में उस कार्य को पूरा करने की ओर हम कई बार जाते थे। अमूमन एक उदाहरण है। जीवन में हम प्रोएक्टिव अप्रोच को कहाँ देख रहे हैं और किस तरह से ऐसे पुश, ऐसे धक्कों के साथ में अपने जीवन को लेकर चल रहे हैं, ये दोनों ही परिभाषाएं अलग-अलग सिरों के साथ में निकल कर आती है। जो प्रोजेक्ट मिला है आज से ही कुछ समय उसके ऊपर लगने की शुरुआत कर दी तो वो समय से पहले पूर्ण भी हो जाएगा और हम किसी भी स्तर पर खुद को परेशान करने वाले नहीं होंगे। मार्च और अप्रैल के महीने में बैठकर कई बार ये सोचा करते थे कि पूरे ही वर्ष एक सरे की पढ़ाई चलती रहती, तो आज यहाँ लगभग 10 से 12 घंटे एक साथ इतना तनाव के साथ में जूझना नहीं पड़ता। ये उदाहरण है जो जीवन की उन स्मृतियों के साथ में निकल कर आता है जो लगभग लगभग अमूमन हम सभी ने भोगा है। ऐसी अवस्थाओं के साथ में चलते हुए जब व्यक्ति विशेष उस विचार को लेकर आता है तो वो ये ही कहता है कि प्रोएक्टिव रहने की रिक्वायरमेंट थी, कोई और आकर धक्का दे, कोई और आकर पुश करे, प्रेशराइज करे, उसके पहले खुद ही तैयारी कर लो। नौकरी पेशा जीवन में लग रहा है कि अब यहाँ से एग्जिट की पोजीशन सामने निकल कर आ रही है, रुकना संभव नहीं होगा, तो ऐसी अवस्थाओं के साथ में चलते हुए जब व्यक्ति विशेष खुद को ही वहाँ से एग्जिट करवाने की ओर लेकर चला जाता है तो दुविधाओं को प्राप्त करने वाला नहीं होता। ये एक प्रमुख परिभाषा है जो सामने निकल कर आती है। परंतु उलझनों के साथ में चलता हुआ व्यक्ति वैचारिक तौर पर भीतर ही भीतर न जाने क्या कुछ घटता और बुनता व्यक्ति खुद को ये नहीं समझा पाता कि हमें प्रोएक्टिव रहने की रिक्वायरमेंट है। हम एक बार दिवस विशेष में संकल्प करने वाले हों, ऑफिस यदि देरी से पहुंचने की आदत रही है तो खुद को ही प्रोएक्टिवली पुश किया जाए, किसी बहाने की आवश्यकता नहीं रहेगी, न ट्रैफिक जैम की, न ही घर परिवार की स्थितियों की, परंतु वहाँ खुद को एक बार समूल स्तर के ऊपर संभालने की ज़रूरत है। हम जब उस पुश से और प्रेशर से हटकर अपनी यात्रा को इस तरह से देखते हैं तो यकीन मानिए बहुत अलग परिवर्तन साथ में होते हैं। इन सारी चर्चाओं के बाद और साथ हम यहाँ आपके समक्ष 26 SEPTEMBER 2023 का dainik rashifal लेकर उपस्थित हुए हैं। चंद्रमा की स्थितियां मकर राशि स्थान में शाम आठ बजकर अट्ठाईस मिनट तक रहेंगी, उसके बाद कुंभ प्रवेश कर जाएंगे। श्रवण नक्षत्री परिधियां मंगलवार, भाद्रपद मास, शुक्ल पक्ष चल रहा है और हम dainik rashifal की शुरुआत करते हैं मेष राशि के साथ में। नौकरी पेशा जीवन में आज प्रचुर मात्रा में संभावनाएं आपके समक्ष रहने वाली होंगी। आदर मान के साथ में उनको स्वीकार करते हुए चलिएगा। आप हायर एजुकेशन के किसी भी डिसीजन की ओर बढ़ना चाहते हैं, इस टाइम का सपोर्टिव नोट आपके साथ में बना हुआ है। आत्मविश्वास में जब वृद्धि हो और आप किसी भी निर्णायक अवसर पर बातचीत की ओर जा रहे हो तो वहाँ आपकी जो परफॉर्मेंस है, वहाँ जो अपनी बात को रखने की ताकत है, वो आपके साथ देखते ही बनती है। आत्मविश्वास में पूर्णकालिक तौर पर वृद्धि, सर्वांगीण लाभ की स्थितियों में भी आप एक अलग तेज स्वयं के लिए देखने वाले होंगे। छोटी-छोटी यात्राओं से संबंधित कामकाज भी विराट सफलता की ओर आपको लेकर चलते चले जा रहे हैं। और वहीं जो भी महानुभाव यहाँ स्वयं को किसी नए कार्य की ओर जोड़ना चाहते हैं, उनके लिए भी आज बेहतरी बनी हुई है। वृषभ राशि, भाग्य का सहयोग आपके साथ में बना रहने वाला होगा। प्रखर पुरुषार्थ के साथ में वृद्धि के प्रतिमान आप स्थापित करते हुए चल रहे हैं। यात्राएं बेहतरी के साथ में आपको आगे बढ़ाने वाली होंगी। तो वहीं पर ये स्पष्टता भी अपने साथ में आप लेकर चलें कि लेखन संबंधी कार्य आपको व्यवस्थित करते चले जा रहे हैं। व्यापार हो अथवा नौकरी पेशा जीवन, स्वयं को आप जितना मैनेज आज करके चलेंगे और प्रोएक्टिव मेजर्स के साथ में जितना डिसिप्लिन को अपनाकर चलने वाले होंगे, उतना ही फाइनेंशियल गेन अपने लिए आप यहाँ लेकर आते चले जाएंगे। विदेश संबंधी कार्यों के साथ में वृद्धि एक अलग स्तर के साथ आपके लिए बनी हुई है। और वहीं शुक्र प्रधान राशि के जातकों को चाहिए कि यहाँ फैशन टेक्नोलॉजी, डिजाइनिंग संबंधी कामकाज में है, खुद को किसी भी अलग स्तर पर लेकर चलने का प्रयत्न आवश्यक तौर पर आप करते चले जाइएगा। मिथुन राशि, रिसर्च संबंधी कामकाज में आपके लिए बेटरमेंट के प्रोस्पेक्ट्स बने हुए हैं। कम्युनिकेशन में किसी भी तरीके की नेगेटिविटी यहाँ पर नज़र नहीं आती, परंतु आज आप भीतर ही भीतर उपस्थित रहते हुए आनंदित रहने वाले होंगे।
व्यापारी वर्ग इस बात का ख्याल रखें कि अनजाने व्यक्ति के साथ में कोई भी डील को फाइनलाइज नहीं करना है। हम कोई कमिटमेंट कर भी रहे हैं तो उसके अंतिम सिरे के निभाव तक की व्यवस्थाएं कैसे होगी और कैसे हम उस कार्य को पूरा कर सकते हैं, पहले उसको अवलोकित करें और उसके बाद में ही अपनी बात को समक्ष रखने वाले रहें। इस अप्रोच को अपनाइएगा। फ्लेक्सिबिलिटी के मेजर्स आपके साथ बहुत गहराई से निरंतर तौर पर बने रहते हुए प्रतीत होते हैं। वहीं कर्क राशि, व्यापारिक जीवन में यहाँ संभावनाएं असीम हैं। हनुमंत उपासना के साथ में दिवस की शुरुआत करते चले जाइएगा। इच्छा शक्ति का अभाव दूर दूर तक भी नहीं। भीतर जो आप बारंबार व्यथित होने वाली स्थितियों को देख रहे थे, नकारात्मकता को देख रहे थे, उससे भी हट रहे हैं। स्टॉक मार्केट में सुबह साढ़े नौ बजे से लेकर ग्यारह बजे तक के समय को अति विशेष कहा जाएगा। और वहीं जज्बाती होकर आज कोई भी निर्णय नहीं लेना है। किसी भी व्यक्ति विशेष के साथ में कामकाजी जीवन में जुड़ भी रहे हैं तो जो शर्तें लागू होती है या जिसके साथ में हम एक तरह से कमिटमेंट की अप्रोच को देखते हैं, वो क्लैरिटी पहले अपनाएं और उसके बाद में आगे बढ़ने का प्रयत्न करना आपके लिए अत्यधिक आवश्यक स्वरूप रहेगा। मेडिकल फील्ड के साथ जुड़े हुए महानुभावों के लिए ये दिवस विशेष काफ़ी हद तक बेहतरी को प्रतिध्वनित करता चला जा रहा है। सिंह राशि, सर्वप्रथम यहाँ स्वास्थ्य के प्रति काफ़ी हद तक आप सजग रहकर चलने का प्रयत्न कीजिएगा। यात्राएं आज टाली जाती हैं तो ज़्यादा अच्छा है। बैंकिंग संबंधी कामकाज में जल्दबाजी बिल्कुल भी ठीक नहीं। दो से तीन जगह स्थितियों को टटोल कर ही आगे बढ़ना ज़्यादा अच्छा है। निर्णायक मौकों पर अनुभव का सहारा लेकर आज आगे बढ़िएगा। दोपहर के समय आलस्य और कई बार जो नैराश्य की स्थितियां निकल कर आती है वो व्यक्ति को कामकाज से अव्यवस्थित कर देती है, उससे आप संभलने का प्रयास करें। ये भी याद रखें कि कोई भी मेजर लेवल पर गैजेट आज आप अपने साथ में कैरी कर रहे हैं, कोई डिसाइसिव मीटिंग की तरफ हैं, आपको कोई फाइल आदि को कैरी करना है, रीचेक करने की जो अप्रोच होती है उसको अपने साथ में अपना कर रखें। शत्रु पक्ष आज हावी नहीं है, ये बात आपके लिए काफ़ी हद तक बेहतरी के निर्माण के आधार को लेकर चल रही है। वहीं कन्या राशि, स्टॉक मार्केट में पॉजिटिविटी आपके लिए आज रहने वाली होगी। विद्यार्थी वर्ग एकाग्रता के साथ में चल रहे हैं। व्यापारिक जीवन में उत्साह से लबरेज होकर आप जो आगे बढ़ रहे हैं, लंबे समय से अटके हुए कार्यों में पुनः पूर्णता के संकेत आपके समक्ष निकलकर आते चले जा रहे हैं। डेटा साइंसेस तथा आईटी फील्ड के किसी भी स्पेसिफिक फोल्ड के साथ में आप जुड़े हुए हैं, लंबे समय से कार्यक्षेत्र के साथ में आपके लिए सैचुरेशन का बेस आ चुका है, आप चेंज की ओर इवॉल्व होना चाहते हैं, उस लिहाजा समय की इस स्तरीय संभावना को अपने साथ बहुत गहराई से जोड़िएगा। जीवन यात्रा को वहां से व्यवस्थित तौर पर देखना आपके लिए अति उत्तम प्रवृत्ति कहा जाएगा। और वहीं सिचुएशनल बेसिस पर आज आप जितना अवेयर रहेंगे उतने ही वर्किंग फोल्ड्स के साथ में आप खुद के लिए पॉजिटिविटी लेकर चलते चले जाएंगे।
जो भी महानुभाव कामकाजी जीवन में खुद के लिए कुछ प्रमुख तौर पर नयापन देखना चाहते हैं, उन्हें भी आज अपने लिए लगातार प्रयास की स्थितियों को साथ में रखने का प्रयत्न करना चाहिए। तुला राशि, सर्वप्रथम मन के भीतर जो नकारात्मकता थी अब वो हटती चली जा रही है। हृदय संबंधी रोगों से जो चिंताएं बनी हुई थी उसमें भी अब आप कमी देखने वाले होंगे। जॉब में फ्रस्ट्रेट होकर कोई भी डिसीजन नहीं लेना है। बिजनेस के प्रोस्पेक्ट्स में नए सिरों के साथ में अपनी जर्नी को इवॉल्व करते हुए आगे बढ़ना समय की प्रखर संभावना आपके समक्ष रखने वाला एक माध्यम मात्र कहा जाएगा। शुक्र प्रधान राशि के जातकों को चाहिए कि छोटी-छोटी बातों में अपने साथ किसी भी तरह की घबराहट को लेकर चलने से पूर्णतया बचें। और वहीं आज आपको हनुमंत उपासना, उसमें भी परिवार सहित यदि सुंदरकांड के पाठ की ओर जाने का अवसर मिलता है तो उस अवसर को सौभाग्य के सिरों के रूप में देखा जा सकता है। वहीं इसी के साथ गृहस्थ पक्ष के साथ में तालमेल बहुत अच्छे से बना रहेगा। वृश्चिक राशि, यात्राएं आज आपका स्वागत कर रही है। नौकरी पेशा जीवन में अटके हुए कार्यों में पुनः वृद्धि के संकेत रहने वाले होंगे। गृहस्थ पक्ष के साथ में जो आप एक तारतम्य को अवस्थित होता हुआ देख रहे हैं, वो जीवन यात्रा को निरंतर तौर पर व्यवस्थित क्रम के साथ में लेकर चलने की प्रवृत्ति है। हालांकि यहाँ घुटनों से संबंधित समस्याओं से लंबे समय से ग्रसित रहे हैं तो प्रॉपर बेसिस के ट्रीटमेंट को अपनाकर चलिएगा। जो महानुभाव यहाँ किसी नए कार्य की ओर संलग्न होने से पहले अपने अनुभव को पूरे तरीके से खुद के ही सामने रखना चाहते हैं, उस एक यात्रा के साथ आप चलें। वहीं आकस्मिक तौर पर लाभ की सूचनाएं भी मन को संतुष्टि का एक बेहद अलग आधार देने वाली होंगी। और वहीं जो आप यहाँ पर नए सिरे से किसी भी कामकाज में जुड़ चुके हैं, अब वहाँ पर पुनः पीछे मुड़ने की ज़रूरत नहीं, पूरी ही ऊर्जा के साथ में उस और गतिमान होते चले जाना आपके लिए महत्वपूर्ण अवस्था विशेष का क्रम कहा जाएगा। धनु राशि, सिचुएशनल बेसिस पर जितना आप अवेयर रहकर चलेंगे उतनी बेहतरी स्वयं के लिए आती चली जाएगी। कम्युनिकेशन में कन्विंसिंग बेस को बहुत गहराई से अपनाकर आप चलते चले जाएं। अपने रूटीन के साथ में जितना फ्लेक्सिबल आप रहेंगे उतना ही आप जीवन यात्रा को बेहतर करते चले जाएंगे। ये भी याद रखिएगा कि यहाँ पर कमीशन संबंधी कामकाज में बेहतरी आपके साथ में रहने वाली होगी। ये वो अंतराल है जहां पर आप प्रबंधन संबंधी कामकाज में भी खुद को नए सिरे के साथ में देखने वाले रहेंगे। स्पष्टता इस बात की भी रखें कि आप यदि टेक्निकल फील्ड में हैं और ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से ही कोई एजुकेशन का फोल्ड निकल कर आ रहा है, आप यदि उसे एक्सेप्ट करके चलते हैं तो आज बेहतरी। नौकरी हो चाहे व्यापार, स्थिरता आपके भीतर बनी रहेगी। समय के सामंजस्य के साथ में आप इस दिवस की यात्रा को स्वयं के लिए आगे बढ़ाने वाले हो सकते हैं। वहीं मकर राशि, जब मकर राशि स्थान के साथ में चंद्रमा की स्थितियां जुड़ी हुई हो तो आप ये स्पष्ट कर लें कि आपके साथ में आज गृहस्थ पक्ष का सहयोग बना रहेगा। आप संतान पक्ष के साथ लंबे समय से जो दुविधाएं देख रहे थे वो भी पूर्णकालिक तौर पर हटती चली जा रही है। सर्वांगीण लाभ की स्थितियों के साथ में वृद्धि निरंतर तौर पर रहने वाली होगी। और वहीं जो आप महानुभाव किसी भी नए सिरे के साथ में आगे बढ़ना चाहते हैं वहां पर भी खुद को आप निरंतर तौर पर गतिमान करने वाले हो सकते हैं। ये वो अंतराल है जहां सुबह सुबह के अंतराल में मौन को अपनाकर भीतर की शांत चित्त अवस्थाओं एवं व्यवस्थाओं को आप बेहद गहराई से स्वयं के लिए अपनाने वाले हो सकते हैं। शनिदेव की मूल त्रिकोण कुंभ राशि, यहाँ खर्चों पर नियंत्रण रखने का पूरा पूरा प्रयत्न करें। रिसर्च संबंधी कामकाज में बेहतरी रहने वाली होगी। आध्यात्मिक तौर के ऊपर प्रगति बहुत गहराई से आपके साथ में निहितार्थ होकर चल रही है। जो भी महानुभाव एक्सपोर्ट संबंधी कामकाज में है, आज आप पॉजिटिविटी को देखने वाले होंगे। जो लंबे समय से फाइनेंशियल बर्डन्स बने हुए थे उस घेरे को भी तोड़कर मुक्त होकर आपकी यात्रा लगातार एक अलग वेग को देखने वाली होगी। और वहीं ये स्पष्टता भी रखिएगा कि आज जो पारिवारिक जनों के साथ छोटी-छोटी बातों में तनावग्रस्त स्थितियां बनी हुई थी वो भी अब काफी हद तक सुधार की प्रक्रियाओं को अपनाकर आपको आगे बढ़ाने का एक प्रबल वेग निर्मित करती चली जा रही है। कुंभ राशि के जातकों को चाहिए कि अपने भीतर की जो स्थिरता है उसके मानक को बहुत गहराई से अपनाकर चलने का प्रयत्न करते चले जाइएगा। मीन राशि, सर्वांगीण लाभ की स्थितियों में वृद्धि है। अपनी क्षमताओं पर विश्वास करते हुए आगे बढ़ना अत्यधिक आवश्यक है। जो कार्य अटके हुए थे वहां पुनः प्रयास की स्थितियों को शिरोधार्य आधार के साथ में लेकर चलना ये अत्यंत आवश्यक क्रम कहा जाएगा। माता तथा पिता के साथ पुनः वात्सल्यपूर्ण स्थितियां बनती चली जा रही है। जो भाइयों के साथ संबंधों में कहीं न कहीं नकारात्मकता थी, किसी बात को लेकर यहाँ एक तरह से विवादग्रस्त स्थितियां थी, उससे भी मुक्त होकर आप आगे बढ़ने वाले होंगे। सिचुएशनल बेसिस पर खुद को अवेयर करके चलिएगा और इस बात पर भी गौर कीजिएगा कि जिस भी कार्य के साथ में हम खुद को बहुत गहराई से जोड़ चुके हैं, अब खुद को रोकने तथा अटकाने वाले नहीं होंगे। रफ्तार के साथ में खुद को गतिमान करने की आवश्यकताएं हैं। तो ये था 26 सितंबर 2023 का dainik rashifal. हम ऐसे ही चर्चाओं के साथ निरंतर उपस्थित होने का प्रयत्न करते रहेंगे। धन्यवाद एवं कोटिशः आभार।